जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ महाशिवरात्रि पर तीन मंत्र जिनको आप लोगों को सिद्ध करना है। अगर आप अपने मंत्रों को सिद्ध करना चाहते हैं तो आप लोग महाशिवरात्रि पर भी अपने मंत्रों को सिद्ध कर सकते हैं बहुत आसानी से। तो चलिए दोस्तों, बताने से पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe to like share comment ज़रूर कर देना, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलती रहेगी जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। 18 फरवरी को महाशिवरात्रि पड़ रही है, ठीक है, इतना तो आप लोगों को पता ही है। अब इस महाशिवरात्रि पे आप लोगों को तीन मंत्र बता रही हूँ, यानी कि दो माता काली के और एक बाबा भोलेनाथ के। तो ये तीन मंत्र आप लोग आसानी से महाशिवरात्रि पर सिद्ध कर सकते हो। जब आपका मंत्र सिद्ध हो जाएगा तो आप उसका प्रयोग कर कर भी किसी भी व्यक्ति पर देख सकते हो और वो अपना कार्य पूरा करेगा। सबसे पहला मंत्र बता देती हूँ मैं आपको कि तीन मंत्र है जो कौन-कौन से हैं। सबसे पहला मंत्र है ओम क्रीम कालिकाय नमः, ये हो गया माता काली का, ठीक है। और दूसरा मंत्र है बाबा भोलेनाथ का, जो कि मूल मंत्र है, बीज मंत्र है। इस मंत्र का जाप सभी भक्त करते हैं, इसको आप लोग भी आसानी से सिद्ध कर सकते हो। जैसे कि बाबा भोलेनाथ का मंत्र है ओम नमः शिवाय, आसान से मंत्र ये दो हो गए, ठीक है। फिर तीसरा जो मंत्र है वो है माता काली का, यानी कि महाकाली का, ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमोस्तुते। ये वाला मंत्र है माँ दुर्गा का है, माँ काली का है, माँ भद्रकाली का है, ठीक है। तो ये तीन मंत्र सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है इस कलयुग में और सबसे ज़्यादा ये तीन मंत्र ही पावरफुल है। तो इन मंत्रों को आपको शिवरात्रि वाले दिन ही सिद्ध करना है। अब मैं आपको बता देती हूँ कि आपको किस तरीके से सिद्ध करना है और कैसे इसका प्रयोग करके देखना है कि हमारा मंत्र सिद्ध हुआ है या नहीं हुआ। तो दोस्तों, आपको जब सुबह के टाइम महाशिवरात्रि पर पूजा का मुहूर्त स्टार्ट हो जाएगा, उस समय से आपको 108 बार हर एक मंत्र का जाप करना है। यानी कि ये जो तीन मंत्र मैंने आपको बताए हैं, इन तीनों मंत्र का ही आपको जाप करना है। जब से पूजा का मुहूर्त स्टार्ट हो जाएगा तब से ही आपको इन मंत्रों का जाप करना है और उसके साथ साथ आपको आहुति भी देनी है, यानी कि हवन सामग्री की 108 बार ही एक मंत्र की आहुति देनी है, फिर 108 बार करना है, फिर 108 बार आहुति देनी है, फिर 108 बार करना है, फिर 108 बार आहुति देनी है। यानी कि तीन मंत्र जो है मैंने आपको बताया, तीनों के ही 108 आठ बार आप लोगों को करना है।
और ज़्यादा कुछ नहीं करना, केवल आप एक छोटा सा हवन कुंड लेकर बैठ जाएं अपने घर में। जब स्टार्टिंग करेंगे तो माता काली का नाम लेना है, भैरव बाबा का नाम लेना है और बाबा भोलेनाथ का नाम लेना है। अगर आपका गुरु है तो गुरु का भी नाम लेना है, अगर गुरु नहीं है, आप माता काली को ही अपना गुरु मानते हैं या फिर बाबा भोलेनाथ को अपना गुरु मानते हैं तो आप उनका भी नाम ले सकते हैं। तब से ही आपको स्टार्टिंग करनी है हवन कुंड में, ज़्यादा कुछ नहीं करना आपको। हवन कुंड में आपको माता काली का अगर आप भोग प्रसाद दे सकते हो तो लौंग बतासे का छोटा सा भोग प्रसाद दे देना माता काली का, ठीक है। उसी में से आप बाबा भैरवनाथ का भी दे देना लौंग बतासे का भोग, और उसके साथ साथ आपको बाबा भोलेनाथ की मिठाई दे देनी है। ग्यारह रुपये की मिठाई मंगा लेना वाइट वाली, जो कि भोले बाबा के नाम की आपको उसी हवन कुंड में चढ़ानी है। ये देने के बाद आप लोगों को फिर अपने मंत्र की स्टार्टिंग कर लेनी है, यानी कि शुरुआत कर लेनी है। जैसे आपका भोग प्रसाद चले जाए फिर आपको एक सौ आठ बार इस मंत्र को जापना है तीनों को, ठीक है। फिर जापने के बाद और आहुति भी साथ के साथ देनी है। और जब आपके एक सौ आठ बार तीनों मंत्र के पूरे हो जाते हैं तो आप अपने हवन से उठ जाएं, मत्था टेक कर उठें, ठीक है। तो ये आपका समाप्त हो जाएगा। फिर आपको इवनिंग की पूजा करनी है, शाम की जो बाबा भोलेनाथ की जो प्रसाद बनाते हो आप, खीर पूड़ी और जो जो भी आप लोग बनाते हो वो अपने हिसाब से आप लोगों को बाबा भोलेनाथ को फिर उसी हवन कुंड में दोबारा शाम के टाइम करोगे तब उसमें ही भोग देना है। माता काली का लौंग बतासे का भोग देना है, बाबा भैरवनाथ का लौंग बतासे का भोग देना है, ठीक है। तो इन मंत्रों का फिर आपको शाम के टाइम, इवनिंग के टाइम छः से सात के बीच में आपको तीनों मंत्र को एक सौ आठ आठ बार पढ़ना है, ठीक है। एक सौ आठ आठ बार पढ़कर फिर वैसे कर, सेम वैसे ही करना है जैसे आपने सुबह करा था, ठीक है। वैसे करने के बाद फिर आपका मंत्र सिद्ध हो जाएगा। और देख लेना, इस बात की मैं आपको गारंटी दे रही हूँ, जब आप रात के समय सोओगे, यानी कि शिवरात्रि वाले दिन आप रात को जब सोओगे तो आपको माता काली के, बाबा भोलेनाथ के, बाबा भैरवनाथ के स्वयं उनके रूप में ही आपको दर्शन होएंगे। यानी कि आप जो मंत्र सिद्ध करोगे उसके अनुभव आपको हो जाएंगे और सपने के माध्यम में आपको पता चल जाएगा कि मेरा मंत्र सिद्ध हो चुका है या नहीं हुआ, सपने में आपको सब दिख जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आप लोग ऐसा करते हैं तो आपके तीन मंत्र बहुत आसानी से सिद्ध हो जाएंगे। तो ज़रूर इस कार्य को करना। तो अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय महाकाली, हर हर महादेव, जय माता की।